अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। पिछले मॉड्यूल्स में हमने सोशल वैल्यू प्रोपोजिशन को डिफ़ाइन करना और उसको क्वांटिफाई करना जो है उसके बारे में बात की, और अब बारी आती है मनी वैल्यू की कि मोनेटाइज उसको कैसे करना है। जिस चीज़ को आपने क्वांटिफाई कर लिया, अब उस पर आपने एक मनी वैल्यू या डॉलर वैल्यू जिसको कहते हैं वो करनी है। मोनेटाइज करना ज़रूरी है क्योंकि बिल्कुल ऐसे ही है, एक तो उससे क्रेडिबिलिटी इस्टेब्लिश होती है। जैसे मैंने कहा, हम सब अनकॉन्शियसली नंबर्स की पैदावार हैं और अपनी ज़िंदगी नंबर्स में गुजारते हैं और हम नंबर्स पर भरोसा करते हैं। अगर आपको कोई कहे कि कुछ बहुत अच्छा हुआ तो आप कहेंगे कितना अच्छा। तो बिल्कुल इस इस लिहाज से नंबर्स जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं कि वो इस कितना को डिफ़ाइन कर देते हैं। तो मनी वैल्यूज़ जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं कि वो आपको एक क्रेडिबिलिटी देते हैं एज सोशल एंटरप्रेन्योर के कितने पैसों में आप क्या गुड्स एंड सर्विसेज जो हैं वो डिलीवर कर सकते हैं। नंबर टू, ये एक मैट्रिक्स इस्टेब्लिश कर देते हैं कि कितनी अमाउंट जो है वो किस किस्म की वैल्यू जो है वो क्रिएट कर सकती है। तो वो उस मैट्रिक्स को फिर आप कम या ज़्यादा करके अपने इन्वेस्टर्स को कन्विंस कर सकते हैं, उनको आप एक क्लियर फ्रेमवर्क दे सकते हैं उनकी इन्वेस्टमेंट के हवाले से कि वो कितना इन्वेस्ट करेंगे और वो किन चीज़ों पर इन्वेस्ट करेंगे और उसका क्या रिटर्न आएगा। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप बाज़ार जाते हैं, अगर आपके कान में आवाज़ पड़ती है सौ रुपये का एक, तो आप अनकॉन्शियसली एक दफ़ा रुक के, आपको किसी ख़ास चीज़ की ज़रूरत नहीं है, तलाश भी नहीं और आपको पता भी नहीं वो सौ रुपये का एक क्या कह रहा है, आप सोचते हैं आज के ज़माने में सौ रुपये में क्या मिलता है, तो मैं देखूँ तो सही। तो ये मोनेटाइज करना जो है वो इस लिहाज से इम्पोर्टेंट है कि जब सोशल एंटरप्रेन्योर कहता है कि इतने पैसों में इस वैल्यू में वो इतना डिलीवर कर सकता है, तो इन्वेस्टर्स, फंडर्स, बाकी स्टेक होल्डर्स जो हैं वो अट्रैक्ट होते हैं, उन वो एक तरह से कन्विंस हो जाते हैं कि ये एक सॉलिड चीज़ है, बेशक सोशल प्रॉब्लम है, बेशक किसी की नीड है, बेशक टेंजिबल नहीं है, इनटेंजिबल फॉर्म में है, लेकिन उसके ऊपर जो मॉनेटरी वैल्यू है वो रियल है और वो उसको एस्टिमेट कर सकते हैं, उसका रिटर्न एस्टिमेट कर सकते हैं। तो इस लिहाज से मोनेटाइज करना ज़रूरी है। ये मोनेटाइज करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की अप्रोचेज़ इस्तेमाल होती हैं। उनमें से कुछ सोशल एंटरप्रेन्योर्स के लिए हैं कि वो जो अपना प्रोजेक्ट सोच रहे हैं या जो एंटरप्राइज़ या जो इनिशिएटिव उनके जहन में है या जो मिशन है उनका, उसको मोनेटाइज करने के तरीके, और कुछ अप्रोचेज़ जो हैं वो इन्वेस्टर्स के लिए हैं कि वो इस बात को असेस कर सकें कि जो सोशल एंटरप्रेन्योर्स कह रहे हैं, जो उनका मिशन है, उसके लिए किस किस्म की असेसमेंट वो कर सकते हैं कि कितना मनी जो है वो वर्थ स्पेंडिंग है या वर्थ इन्वेस्टिंग है और उसमें से कितना रिटर्न आ सकता है। इनमें से कुछ अप्रोचेस का ज़िक्र हम थ्रू आउट दिस कोर्स करते आए हैं, कुछ आपके लिए शायद नहीं होंगी, मैं ब्रीफली इनको टच करूँगी। आपकी कोर्स जो मटेरियल है उसमें इसकी डिटेल मौजूद है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कॉस्ट इफेक्टिवनेस एनालिसिस की। ये एक ऐसी अप्रोच है जिसके ज़रिए से social entrepreneurs as well as investors, एक साइड जो कॉस्ट साइड है वो रियल है, लेकिन जो इफ़ेक्ट है या जो बेनिफिट है या वैल्यू है वो नॉन मॉनेटरी है। मसलन जो कॉस्ट एक बच्चे को मलेरिया से बचाने की है, उसमें मलेरिया से बचाना जो है वो नॉन मॉनेटरी है, लेकिन उसके लिए जो कॉस्ट है मेडिसिन देना या नेट मच्छर से बचाने के लिए प्रोवाइड करना, वो मोनेटाइज हो सकता है। तो वो रेशो एक निकाल लेते हैं कि एक बच्चे के ऊपर कितनी कॉस्ट आती है मलेरिया से बचाने की, उस कम्युनिटी में कितने बच्चे हैं, उतने बच्चों को बचाने के लिए रेशो क्या होगी। तो ये एक तरह से एक कॉस्ट इफेक्टिवनेस के क्या हम उसका बेनिफिट दे रहे हैं उस रेशो के अंदर रहते हुए। और ये जो मोनेटाइजिंग है ये रेशोज़ में है, एग्जैक्ट नंबर्स में नहीं है, इस बात को नोट करना ज़रूरी है, क्योंकि दूसरी साइड जो है, बेनिफिट वाली साइड जो है वो टेंजिबल नहीं है, वो क्वांटिफाइबल नहीं है या वो मोनेटाइज उसको किया नहीं जा सकता, सिर्फ कॉस्ट साइड को किया जाता है। तो एग्जैक्ट नंबर नहीं देते, रेशो देते हैं कि ये रेशो होगी। दूसरी एक जिसका हमने बार बार अप्रोच का जिक्र किया वो social return on investment S R O I है। इंटरेस्टिंगली एस आर ओ आई जो है उसकी बहुत मशहूरी है, वो एक बहुत फ्रीक्वेंटली यूज़ होने वाली टर्म है, लेकिन अगर आप उसको इस्तेमाल करने के हवाले से सोचें तो वो अभी उतनी डेवलप्ड अप्रोच नहीं है। मुख्तलिफ़ लोगों के नज़दीक सोशल रिटर्न और इन्वेस्टमेंट जो है उसका मतलब मुख्तलिफ़ है। दो मेन ट्रेडिशंस, यूके ट्रेडिशन और द यूएस ट्रेडिशंस हैं। यूके में सोशल रिटर्न जो है उसको मुख्तलिफ़ चीज़ों से मेजर किया जाता है और यूएस में सोशल रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट जो है उसको मुख्तलिफ़ तरीके से मुख्तलिफ़ इंडिकेटर्स के ज़रिए से मेजर किया जाता है। And the debate is going on, अभी कोई फाइनल एग्रीमेंट उसके ऊपर नहीं है। एक और अप्रोच जो है वो बेनिफिट कॉस्ट रेशो है। अगेन रेशो है कि जो बेनिफिट है उसको तो आप मेजर कर सकते हैं, लेकिन कॉस्ट जो है वो टेंटेटिव है। तो नेट बेनिफिट जो है एक इस अमाउंट के अंदर रहते हुए वो कितना हो सकता है। अगर हम ये रेशो तय कर लें तो इन्वेस्टर्स के लिए फ़ैसला करना आसान हो जाता है कि is it worth spending, is it worth investing. अगर बेनिफिट जो है वो कॉस्ट कॉस्ट को आउटवे कर रहा है तो ज़ाहिर है वो इन्वेस्ट करना चाहेंगे।
इवन डोनर्स जो हैं उनके लिए डिसीजन मेकिंग आसान हो जाती है कि कौन से कॉजेज़ में नेट बेनिफिट कॉस्ट को आउट नंबर कर रहा है, आउटवे कर रहा है, वहाँ पे डोनेट करना जो है वो बेहतर है विज़ावी किसी ऐसी रेशो के जहाँ पे नेट बेनिफिट जो है वो बराबर है या कम है, ज़ाहिर है वो ऑप्शन वायबल नहीं है। बेस्ट अवेलेबल चैरिटेबल ऑप्शन, ये इंक्रीजिंगली इस्तेमाल में ये अप्रोच आ रही है। सादा लफ्ज़ों में इसका मतलब क्या है कि जो फंडर है वो डोनर है या इन्वेस्टर है, वो सोचता है कि इस एंटरप्रेन्योर को मैं कितने पैसे दूं किसी ख़ास कॉज को, किसी मिशन को अचीव करने के लिए। तो एंटरप्रेन्योर जो है वो कहता है कि जो इस वक्त चैरिटेबल नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस इस वक्त इस काम को जितने पैसों में कर रही हैं, पर यूनिट कॉस्ट जो है उनकी, मैं उससे कम में अगर आपको ये काम करके, ये सोशल कॉज अचीव करके, ये प्रॉब्लम हल करके दूं तो क्या आप इन्वेस्टमेंट करेंगे? ये जो अप्रोच है इसको अशोका, अक्यूमन फंड, स्कॉल, ये सब लोग इंतहाई तेज़ी से अडॉप्ट कर रहे हैं। Again it's a kind of ratio, कोई एग्जैक्ट नंबर नहीं है। मसलन अगर एक हेल्थ का इशू है, वैक्सीनेशन आप बच्चों की कह लें, अगर जो कोई चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, कोई नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, एनजीओ है, वो 84 सेंट जो है उसमें एक बच्चे को वैक्सीन देती है और ये जो सोशल एंटरप्रेन्योर हमारा है वो कहता है अगर मैं 20 सेंट में एक बच्चे को वैक्सीनेट कर दूंगा, मेरा प्रोग्राम इतना इनोवेटिव है, तो ऑफ कोर्स अशोका के लिए ज़्यादा उस वायबल है कि वो हमारे एंटरप्रेन्योर को इन्वेस्ट करे विज़ावी उस चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन के जो 80 सेंट में कर रही है। एक और अप्रोच जो है वो इन्वेस्टमेंट बबल चार्ट है। आपने अमूमन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस में देखा होगा, आप किसी मल्टीनेशनल के या किसी बड़े बिजनेस के ऑफिस में जाते हैं जिनके बहुत सारे प्रोग्राम्स, बहुत सारे आउटलेट्स जो हैं वो दुनिया के या मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में हैं, तो वहाँ पर एक बोर्ड पर एक चार्ट बना होता है जिसमें बबल्स की शक्ल में उस मुख्तलिफ़ आउटलेट्स की जो प्रोग्रेस है वो दिखाई हुई होती है, या मुख्तलिफ़ मुल्कों में जो उसके फ्रेंचाइजेज़ या ऑर्गेनाइजेशंस या सब ऑफिसेज हैं उनकी प्रोग्रेस शो की होती है। तो सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो चूँकि बाज़ चीज़ें, बाज़ उनके जो इम्पेक्ट्स हैं वो इस तरह के होते हैं कि वो उन पर नंबर नहीं लगा सकते, तो वो बबल्स की फॉर्म में एक चार्ट के ऊपर दिखाते हैं कि पहले सिचुएशन क्या थी, बबल का साइज़ क्या था, एंटरप्रेन्योर ने जो इन्वेस्टमेंट की, जो इनिशिएटिव लिया, तो इम्पैक्ट जो उसका है उससे बबल का साइज़ जो है वो कितना हुआ, और ये बबल्स अक्रॉस इनिशिएटिव्स जो हैं वो भी कंपेयर हो सकते हैं, और विद इन वन इनिशिएटिव जो अर्ली स्टेज थी और जो इनिशिएटिव लेने के बाद इम्पेक्ट हुआ है उसकी स्टेज पर भी उसको किया जा सकता है। बेसिकली ये जो अप्रोच है, बबल चार्ट्स जो हैं, ये एज सच मेजरमेंट नहीं करते, ये सिर्फ डेमॉन्स्ट्रेट करते हैं इम्पेक्ट को। ये इन्वेस्टमेंट डिसीजन के लिए उतने शायद हेल्पफुल नहीं हैं। Thank you.